Guys, जैसे कुछ इस तरह के सेंटेंसेस हमें बोलने होते हैं, वह एक्सीडेंट के डर से बाइक नहीं चलाता, मेरे डर से उसने कुछ नहीं बोला, अपने पापा के डर से वह चुप रहा, उसे खोने के डर से मैं उससे प्यार से बात करता हूँ। तो यहाँ पर आ रहा है के डर से। इसके लिए हम इंग्लिश में क्या यूज़ करते हैं? इसके लिए हम अपने सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं For Fear Of. इसका मतलब होता है किसी चीज़ के डर से या फिर डर की वजह से। तो चलिए देखते हैं इन्हें सेंटेंसेस में कैसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल है, वह एक्सीडेंट के डर से बाइक नहीं चलाता। He doesn't ride bike for fear of accident. He doesn't ride bike for fear of accident. अपनी बीवी के डर से वह ऊंची आवाज़ में बात नहीं करता। He doesn't speak at the top of his voice for fear of his wife. He doesn't speak at the top of his voice for fear of his wife. मेरे डर से उसने कुछ नहीं बोला। She didn't say anything for fear of me. She didn't say anything for fear of me. अपने पापा के डर से वह चुप रहा। He kept silent for fear of his father. He kept silent for fear of his father. उसे खोने के डर से मैं उससे प्यार से बात करता हूँ। I talk to her lovingly for fear of losing her. I talk to her lovingly for fear of losing her. गुस्से के डर से वह कुछ बोला ही नहीं। He didn't speak anything for fear of anger. He didn't speak anything for fear of anger. तो गाइस, ये था इस वीडियो के लिए। मैं चाहता हूँ कि आप इसके ऊपर अपने खुद के कुछ सेंटेंसेस बनाकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और मुझे भी अच्छा लगेगा। So thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.